हेलो श्ट्रेस वेल्कम बैक मैं हूँ पीकी निराला एक बार वे इंगलेस के यूटूब चेनल पर हर दिख स्वागत है शारे बच्चों को वार्निंग फटा फर सारे बच्चे जूर जाएए शारे बच्चों को मरर्निंग फटा फर सारे बच्चे जूर जाएए चले मैं पुना फिर वापस आ गया हूँ दो दीन बीच में गया था ओके चली हम सुरुबात करते हैं भाई आज की क्लास का मदन कुमार मौनिंग चले सारे बच्चों को मौनिंग जो भी बच्चे जूर पाए हैं सारे बच्चों को मौनिंग आलोग कुमार मौनिंग नितीश कुमार मौनिंग धीपत कुमार मौनिंग शारे बच्चों को मौनिं फटावर सारे बच्चे जूर जाए तो चली हम सुरुबात करते हैं आज का क्लास और आज की क्लास हम बात करेंगे syntax का practice state 2 पिछले क्लास में चर्चा हुआ था syntax के practice state 1 और बहुत मजा के साथ आप लोग बनाए थे बड़ी interest के साथ आप लोग बनाए थे और बहुत बढ़िया आप लोग जवाब दिये थे तो चली हम सुरुबात करते हैं आज की क्लास और आज की क्लास में बात करेंगे practice state 2 तो मेरे प्यारे बच्चों आप लोग तयार हो practice state 2 की जवाब के लिए आप तयार होना तो चली हम सुरुबात करते practice state 2 तो आप पेन और कॉपी तयार रखे होना practice state 2 की जवाब भी देना और comment भी करना है ओके right question मतलब right option का comment भी करना है और 7 कॉपी पे भी लिखेना है okay हो जाएगा तो चली हम सुरुबात करते हैं आप लोग तयार हो अगला question के लिए चली हम सुरुबात करते हैं आपको अगला question जल्दी करो जल्दी करो आपके पास question है जल्दी किजे जल्दी question किजे आपको 1 से 21 तक question हो चुका है पिछले set में अब हम पढ़ेंगे 22 से आगे जल्दी करो comment करो right comment करो सारे बच्चे right comment करो right comment करो जल्दी करो अमीद कुमा ए लगबग सारे बच्चे का जबाब चलो ए आ रहा है जल्दी करो दीपक कुमार का भी जबाब ए है ओके खुस्पु कुमारी का भी जबाब ए है चलिए बात करते हैं चलिए question है आपका पालिक समझ लिया जाए question है आपका काता each of the sisters काले स्थन क्लेवर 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 ओके पले क्वस्थन समझ लीजिए याद होगा मेरे प्यारे बच्चो आपको बता गया था each either neither इच आइडर नाइडर शिमलर सब्जेक्ट है और जब भी यह सब सिमलर भर्व ही लेंगे each either neither ना यह सब every any यह सब किसी वाक का अगर सब्जेक्ट बनता है यह स्वेंग सिमलर रहेंगे आने वाला भर्व भी सिमलर लेगा और आपको जो पराय गया था सिंटेक्स तो यह भी बता गया था each either neither के बाद यदि कोई पॉजिशन अप आता हो तो नाउन तो पुलरल बना रहेगा लेकिन भर्व क्या लेगा भाई सिमलर लेगा उसके साब से आपका right option हो जाएगा A जो भी बच्चे A selection किये थे वो सही जवाब दिये हैं और बहुत बढ़ियां आप लोग जवाब दिये हैं बहुत अच्छा लगा भाई तो 22 का आपका right हुआ A तो चलिए भाई आप question number 2 के लिए आप तयार हो मतलब question number 23 के लिए तयार हो तो चलिए हम देते हैं आपका अगला question जल्दी कीजे जल्दी कीजे जल्दी कीजे शारे बच्चे right comment कीजे जल्दी जल्दी करो आपका अगला question है must of the rise wide in the future जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो शूरज का जबाब C है चलो भाई शूरज बहुत बढ़िया जल्दी जल्दी सारे बच्चे जबाब दीजे कंचन कुमारी की भी जबाब C है चलो लडन करमार का जबाब C है नीर्मल का भी जबाब C है दीपक इज लीखा है चलो भाई देखते हैं सचीन का भी जबाब A है चले भाई सचीन थोड़ा देखो देखकर थोड़ा जबाब दिया करो पप्पू का पप्पू का जबाब C है चलो भाई चलो अच्छी बात है नीर्मल का जबाब भी C है चले चले मदन का भी जबाब C है नीरंजन का भी जबाब C है आई भाई ये देखते हैं और क्या अमीत कुमार का भी जबाब C है नेहा का भी जबाब C है चले सूरज का जबाब C है चलो बहुत बढ़िया चले चले भाई फटा फट सारे बच्चे जबाब दीजे जबाब दीजे अब देखते हैं भाई जो बच्चे C को सेलेक्शन किये हैं अधिकांस बच्चे C को सेलेक्शन किये हैं क्या यसी सही है क्या यसी गलत है आपका ज हम बताई थे must must of must आपके बाद दो बेवस्था आपका अगर must आपके बाद अगर पुलरल कौंचेवल ना उना आता है तो भर्व आपका पुलरल भर्व रहेगा लेकिन must आपके बाद आपका सिंगुलर बना रहेगा हम ये पढ़ाए ना भाई सिंटेक्स के रूल में ये हम पढ़ाए है ना must आपके बाद दो बेवस्था है must आपके बाद अगर पुलरल कौंचेवल ना उना आता है तो भर्व तो पुलरल बना रहेगा मस्ट अब के बाद अगर uncontable ना उनाता है तो भर्व सिंग्लर रहेगा आईए भाई तो मस्ट अब के बाद देख लीजे क्या आया है मस्ट अब के बाद आया है आपका राइस राइस क्या बाई अनकंटेवल क्योंकि राइस को आप पॉंटिंग नहीं कर सकते क्योंकि आप चावल खाते हो चावल खाते हो पॉंटिंग करके खाते हो नहीं क्या वो चावल खाए आप खाना खाते समय है आप मम्मी को बोलते हो कि मम्मी पाँच को चावल लेते हो नहीं भाई राइस अनकंटेवल नाउन है uncontable noun है तो must up के बाद अगर uncontable noun आएगा तो भर्व कैसा रहेगा मेरे प्यारे बच्चो शिंगुलर लगेगा इसलिए M लिखना पाप होगा R लिखना पाप होगा SEL लिखना पाप होगा आपका जवाब C होगा और जो भी बच्चे C को selection किये है वो बच्चे की right जवाब है चलो बहुत बढ़िया आप लोग जवाब दिये है दिल को छूग गया यह answer चले बहुत बढ़िया सारे बच्चे ने बहुत बढ़िया जवाब दिये है तो चलिए हम बरते हैं आगे और लेते हैं अगला question जल्दी जल्दी कीजिए जल्दी कीजिए प्यारे बच्चो जल्दी कीजिए आपका अगला question है the price of mingo've खलियास्तान gone off मतलब price क्या हो रहा mingo का price क्या हो रहा गुणफ उल्द बढ़ रहा है जल्दी बताओ मेरे प्यारे बच्चो right comment करो right comment करो जल्दी करना है मेरे प्यारे बच्चो जल्दी करना है चलि हम आप देखना चाते कोन बच्चे क्या लिख रहे हैं चले चले जल्दी कीजे निर्मल कुमार B जवाब दिया है चलो जल्दी करो मनिस्कमार का जवाब A है नितीस्कमार का निर्मल का भी B है चलो सोनू का जवाब B था चली जल्दी कीजे विकास का B जवाब है चलो मनोज का A जवाब है चली आसिस गुपता का A जवाब है नितीस का B जवाब है सुसील का B जवाब है चली सीबम का भी जवाब है भी जवाब है चले भाई चले स्वासो सबच के जवाब दीजे चले करन का भी जवाब सीथा चलो भाई सोनू का जवाब दी है ममीसा कुमारी का जवाब ए है चले आसिस कुमार चले सची चल्दी करो जल्दी करो आलोग कुमार का जवाब A है चलो राजा का B है आए भाई देखते हैं आप लोग अब क्या सेलेक्शन किये हैं और क्या होना चाहिए आए हम लोग बात करते हैं भाई प्राइस अफ ध्यान रखेगा प्राइस अफ याद होगा प्राइस अफ मेरे प्यारे बच्चो याद रखेगा प्राइस अफ हो ग्रूप अफ हो एसेट अफ हो याद है एसेट अफ एग्रूप अफ एकलास अफ एबंच अफ के बाद नाउन तो पुल्डल रहेगा लेकिन भार्ण सिंगलर होगा उसी तरह दा प्राइस अफ जो है दा प्राइस जो है ये किसकी प्राइस की बात कर रहा भाई आम की प्राइस आपका सब्जेक्ट क्या है प्राइस है और प्राइस जो है अनकंटेबल है और अनकंटेबल होने के नाते वह सिंगलर रहेंगे आने वाला भर सिंगलर होगा क्योंकि भाई किम्मत होता है भाई तो price uncontable noun है और आपका subject इसमें price है और price uncontable noun है जिसके जैसे आपको भर्व चाहिए सिंगलर have आपका kuldल है where आपका kuldल है अब देखना है कि यहाँ क्या होगा hedge होगा मेरे प्यारे बच्चों अगर यह भर्व है यहाँ भर्व है भर्व का रूप दिया गिया है तो धियान ड़केगा भर्व का रूप का मतलब यहाँ आपका भर्व का 5 फर्व है V1, V2, V3, V4 और V5 अब देखते हैं उसके इसाब से hedge और have hedge और have को हमेशा चाहिए भर्व का तीसरा रूप दियान ड़केगा hedge और have का साधी सगाई hedge और have के साथ हमेशा भर्व का तीसरा रूप रहेगा क्योंकि hedge और have का साधी सगाई भर्व के तीसरा रूप के साथ हुआ है लेगा जीएँगा हमेसा एकसा रहींगा। बातरा वाज और वर का वाज और वर की बात करो। तो वाज और वर के साथ टेन्स के हिसाथ जरी भर्ब का चोता रूप आता है। आज मेर के साथ भर्व का चौता रूप आता है प्यारे बचो यहां हम बात करते हैं वाज और वेर क्या भाई यहां क्या है यहां देखलो गौन है गौन भर्व का तीसरा रूप है और तीसー रूप गौन है इसका मतलब head और have में से आएगा इसलिए आपका ये वाला जबाब तो आपका नहीं होगा आपका जबाब होगा B और जो बच्चे B selection किये थे उसका सही जबाब है और जो बच्चे B selection किये थे उसका बिलकुल सही जबाब है और जो B जबाब दिये थे वह मनमन मुस्कुरा जाओ हैपी हो जाओ, खुस हो जाओ चलो, बहुत बढ़िया जवाब दिया था चले, अब देखते हैं अगला क्वेशन कितने बच्चे सही जवाब देखते हैं भाई, सही जवाब के लिए आपको पाले क्वेशन को पढ़िए समझे क्या का रहा है उसके बाद आप जवाब दीजेगा मेरे प्यारे बच्चो बीना पढ़े आप कॉमेंट नहीं करेंगे राइट ऑफ्चन का, चले गुड़ हम लेते हैं अगला क्वेशन, अगला क्वेशन के लिए तयान को जाएए, जल्दी कीजे आपको इसमें सही जवाब आना ही चाहिए अभी मेरे साथ जितने भी बच्चे जुरे हुए है सारे बच्चे सुमीद करेंगे इसका जवाब सही होना चाहिए जल्दी करो, इसका जवाब सही होना चाहिए जल्दी करो, जल्दी करो मेरे फैरे वक्चो, जल्दी करो उसका सही जबाब, तेरे सही जबाब, चलो, चलो देखते हैं, नितीज कुमार का जबाब भी है, चलो, रबीन यादब का भी जबाब भी है, चलो, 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 अंकीत कुमार का भी जबाब, क्या है भा चलो भाई जल्दी करो शक्त्यम सिंग का जबाब B है रियाقت खुमारी की जबाब इज है इसका मतलद इज किस अफ़सन में B में है चलो गूट जल्दी करो सारे बच्चे जल्दी करो जल्दी करो बहुत अच्छा लग रहा है ब्रिंदर का भी जबाब भी है चलो चलो मदन का भी जबाब भी है चलो जल्दी करो जल्दी करो पूजा भारती की भी जबाब चलो इज है चलो चलो जल्दी करो शारे बच्चे जल्दी करो चंदा कुमारी की भी जवाब भी है चले निर्मल आलोक कुमार का भी जवाब भी है चले परदिप कुमार का भी जवाब भी है विकास का भी जवाब भी है तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों देखते हैं क्या ये राइस होता है या नहीं राइस और कड़ी आप बताव राइस देखे हो ना भाई राइस और करी करी का मतलब करी होता हम लोग कि यहां करी बनता देखे होंगे ममीरू करी बनाती है कैसे बनाती भाई तो दहीते बनता न भाई करी तो करी करी और बरी होता न भाई यह करी और बरी आए तो राइस एंड करी है तो राइस सरकरी फेवरेट है जिसका मतलब खानी की बात हो रहा है या वह खानी की बात होगा खाते हैं ये दोनों खाते हैं से लिए उसकी फेवरेट है तो भाई कैसे खाते हैं खाते कैसे हैं पहले चावल खाते गए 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 जब ये ये समुद्र भढ़ गया ये समुद्र पापी पेट जब भढ़ गया तो उसके बाद क्या किये कड़ी जो बना हुआ था जो पूरा बुरा जो वो बरतन में था उसको ऐसे उठाए और गटक लिए क्या अशर खाते हैं नहीं मेरे प्यारे बचो पहले क्या हमें कैसे क आते हैं पहले चाबल लिए थोरा सा चाबल लिए और चाबल में करीडाल मिला दिये दोनों को मिला कर मिला कर दोनों को मिला दिये मिला दिये मिला दिये मिला दिया उसके बाद लेते हैं ना तो क्या को लिए दोनों को मिला कर क्या को हुआ एक उन हुआ जब एक को होगा मेर मेरे प्यारे बच्चों तो यह सिंगलर सब्जेक्ट होगा और भर क्या लेगा शिंगलर लेगा कुछ दिक्कत मेरे प्यारे भाईयों सिंगलर लेगा भर कैसा लेगा शिंगलर लेगा तो समझे मेरे प्यारे भाईयों समझे यहां भर क्या चाहिए सिंगलर आर्थो पुल्ड है लेना पाप है, यहां हैड के लिए भर का तीसरा रुप चाहिए, यहां पास में होना चाहिए, तो पास का सिंस है नहीं, हैड के साथ यहां तो भर का तीसरा रुप चाहिए, हैड के साथ यहां तो पास के सिंस होना चाहिए, जिसे मेरे पास एक कार है, मेरे पास एक गारी ह यहाँ वो भी सिंस नहीं है, इसलिए भी गलत है, हैब पुल्डल है, चो मुझे चाहिए तो सिंगलर, इसलिए आपका जबाब भी होगा, जो भी बच्चे भी जबाब दिये हैं, जो भी बच्चे भी जबाब दिये हैं, और लगबग सारे बच्चे भी ही जबाब दिये थे, और सारे बच्चे का राइड था और राइड जबाब आपने उल दिये थे जो भी बच्चे भी जबाब दिये ए वो खुस हो जाओ हैप्पी हो जाओ बहुत मजा रहा भाई सेट बनाने बहुत आनंदा रहा है आप लोग दिल को छुगे बहुत बहुत मेहनत किये हो चलो बहुत बढ़िया चले देखते हैं अगला कोशन अगला कोशन के लिए तयार हो अगला कोशन के तयार हो चलो गोड़ लेते हैं अगला कोशन मेरे प्यारे भाईयो चलो लिखो अगला देखो जल्दी I speak Hindi and Urdu but Ram आपको देना जवाब इसको जवाब जो बिबच्चे दे दिए जो बिबच्चे दे दिए चलो उसको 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 बहुत intelligent मारेंगे और साती साती साथ लिखो जल्दी करो मेरे प्यारे बच्चो देखते हैं जब आप कौन सही दे पाते हैं जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो निर्मल का जवाब सी है चलो चलो देखते हैं जवाब क्या भाई चलो जल्दी करो देखते हैं सारे बच्चे क्या जवाब देते हैं राजा का जवाब भी है शरी जल्दी कीजे मेरे प्यारे भाईयो जल्दी करो आलुक कुमार का जवाब भी है करंग का जवाब भी है जल्दी करो जल्दी करो जल्दी कीजे सारे बच्चे नितिस कुमार भिकास कुमार जल्दी करो जल्दी कीजे जल्दी कीजे सब सारे बच्चे उटपटा जवाब दे रहे जल्दी जल्दी करो उत्रा सोच समझ के जवाब दो जल्दी करो जल्दी कीजे सारे बच्चे उटपटा जवाब दे रहे हैं शारे बच्चे उल्टा जवाब दे रहा है अब सबसे पहले हम राइट आपको ऑफ्चन बता दे आपका राइट अप्च्छन होगा B जो भी बच्चे बी जवाब दिये है वो जो है वो उसका जवाब बहुत सही है अर्थाद उसका जवाब बिल्कुल सही है कर रहा है कि मैं बोलता हूं हिंदी भी बोलता हूं और उर्दु बोलता हूं परंतु क्या है राम नहीं बोलता है राम यह सब नहीं बोलता है परंतु लगा है न भाई बट लगा है न तो इसकी अपोजिट की बात कर रहा है मैं हिंदी भी बोलता हूं मैं उर्दु भी बोलत हूं परम्तूराम नो तो उर्दु बोलता है नो हिंधी बोलता है तो नहीं बोलता है ना तो डजनाट ना भाई डजनाट ना राम similar subject है ना तो भर singular solid है अ destaun आपका當 अजनाट और डजनाट को अमसौट में लिखते हैं भाई, डजनाट को हम सप्ट में क्या लिखते है भाई, रजनाट, यह लिखते है भाई, यहां I speak और यह सब भाई बोलने की बात नहीं हो गिया, तो नहीं बोलता है, उसके लिए या तो डूनाट होगा या डजनाट होगा, तो आपका जबाब होगा मेरे प्यार देना आपको चले देखते हैं अंगला कुस्टन टू एंड टू कालियस्थान फोर सारे बच्चे से उमीद करेंगे इसका जवाब सही होना चाहिए जल्दी करो जल्दी करो सही जवाब आना चाहिए जल्दी करो टू एंड टू कालियस्थान फोर टू एंड टू कालियस्थान फोर जल्दी करो करन कुमार का जवाब भी है चलो जल्दी करो नितीस का भी है दीपक का भी भी है चले सुभास का भी जवाब भी है चलो जल्दी करो पूजा भारती का भी जवाब भी है चले जल्दी कीजे घंसयाम का भी जवाब भी है ओम प्रकास का भी जवाब भी है चले जल्दी जल्दी जवाब दीजे सारे बच्चे जल्दी कीजे जल्दी कीजे नीरज कुमार का भी जवाब भी है चले देखते हैं जवाब भी लगबग बच्चे दे रहे हैं जल्दी कीजे अधिकांस बच्चे जवाब भी ही दे रहे हैं आए देखते हैं मेरे प्यारे बच्चो जो भी जवाब भी सेलेक्शन किये हैं बिलकुल बिलकुल सही जवाब आपने दिया है बिलकुल सही जवाब दिया है तू एंड टू भाई याद होगा किसी भी डिजिट को एंड से जोडने के बाब जुद ही वह सिंगलर ही रहता है और सिंगलर भर्म लेता है वो आपकों बात करेंगे तो गो जन्वजात मुख क्रिया जन्वजात पुल्डल होता है एस और एस लगा कर उसे सिंगलर बनाते हैं तो गो पुल्डल है और गोज आपका सिंगलर हुआ उसी तरह मुख क्रिया जन्व से पुल्डल होता है उसमें एस एस लगा कर उसे सिंगलर बनाते हैं इसलिए आपका जबाब आपका जबाब मैक्स होगा आपका जबाब भी होग चले अगला question के लिए आप तयार हो चलो गोड़ लेते अगला question जल्दी करो मेरे प्यारे भायो all the furniture कालियस्थान good all the furniture कालियस्थान good जल्दी करो जल्दी करो सारे बच्छे देखते हैं इसका सही जवाब कौन को दे पाता है जल्दी करो सही जवाब कौन कौन दे पाता है जल्दी करो जल्दी करो उसका सही जवाब कौन कौन दे पाते हैं जल्दी कीजिए all the furniture कालियस्थान good option a में एजए b में आर है c में वेर है d में head है common sense भी लगाएगा जो बच्छे सही जवाब दे पाएगा चलो करन कुमार का जबाब ए है सुरज कुमार का भी जबाब ए है चलो वहुत बढ़िया भाई चलो चलो जल्दी करो मनीश कुमार का भी जबाब ए है परबीन कुमार का भी जबाब ए है आसिस कुमार का भी जबाब ए है और आलोक कुमार का भी जबाब ए है विपीन कुमा कुमारी का भी चंदा कुमारी के भी जबाब ए है जल्दी करो जल्दी करो सारे बच्चे जल्दी करो चलो चलो लगभग सारे बच्चे ने जबाब जो दिया है वो जबाब लगभग सारे बच्चे का जबाब जबाब जो है शही जबाब बच्चे ने दिया है एही होगा भा और रहाता है आने वाला भर्ब ही सिंगूलर लेता है लिगायते नियूज याद है यह सब भूल गया नियूज था इसको सिंगूलर लेगा याद रखियेगा भाई इसलिए आपका राइट होगा ए येदि आप सिंटेक्स का सारे रूल कौबर किये हैं सारे रूल पड़े हैं तो आपका जवाब सही ही आना चाहिए और आता है चलो लेते हैं अगला पुसर मेरे प्यारे भाईयो देखना है देखना है इसकी जवाब जो भी दे दिया बच्च समझेंगे आप ये सिंटेक्स सही से पड़े हैं चलो मेरे बहादूर जल्दी करो जल्दी करो मेरे सेर जल्दी करो आप ये इसका जवाब दे पाते हो या नहीं देखते हैं कौन बहादूर सेर हो पाता है देखते हैं कौन जवाब दे पाता है जल्दी करो निर्मल निर्मल का जबाब ए है आलो का भी जबाब ए है यह है वाई जल्दी करो कुंदन का भी जबाब जबाब डू है दीपक रोहित का जबाब ए है चलो जल्दी करो जल्दी करो शचीन का भी जबाब ए है चली करो जल्दी कीजे मनिस कुमार का जबाब ए है चलो बहुत बढ़िया दीजे जबाब सही जबाब दीजे सारे बच्चे कुस्टन को पढ़कर जबाब दीजे बिना पढ़े जबाब नहीं दीजेगा कुस्टन को पढ़कर जबाब दीजे जल्दी कीजे मेरे प्यारे बच्चो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो मदन कुमार का भी जबाब ए है चल जल्दी करो जल्दी करो रितेश चलो नीरज शत्यम कुमार का भी जवाब ए है चले देखते हैं भाई देखते हैं राजीब कुमार का भी जवाब ए है चलो जल्दी करो करन चले सारे बच्चे लगबग जवाब ए दे रहे हैं आते देखते हैं फायर एड वाटर का गस्था नौट आगरी तो वाई ये पानी है और ये आग है ये दोनों एक दूसरे में नहीं मिल पा रहाई ये अलग हो गया एक या दू एक और दू गई हो गई एक पूलते हैं कि पुलडल दोनों अलग अलग बात हो रहा दोनों अगर ध्यान डखेगा हम बताई थे कि एंड के द्वारा अगर दो सब्जेक्ट को आपस में जोराज है दोनों जूटने के बाद दोनों मिलकर जब एको हो जाएगा तब सिंगलर समझेंगे अब हर सिंगलर देंगे लेकिन दोनों को मिलाएंगे दोनों को एंड से जो इस तरह मैतमेटिक्स में प्लस जोरता है तो बरता है उसी तरह इंगलिस में एंड का काम है वो जोरता है जोरने से बरता है तो आए मेरे प्यारे मचो तो फायर और आज दो अलग-अलग है दो सब्जेक्ट है तो पुल्रल हो गया भाई और तब क्या देगा भाई पुल्र बर सब्जक्ट कुलरल हो गया तो भर भी क्या चाहिए कुलरल कोई दिकत मेरे प्यारे भाईयो अब देखना है देखना है कि आपका डू जो है यह आपने सही जबाब आपने चुना होगा जो भी बच्चे ए सेलेक्शन किये थे उसका जबाब बिल्कुल बिल्कुल सही है चल चलो लेते हैं अगला क्वेशन लेते हैं चले तयार रही अगला क्वेशन के लिए यह क्वेशन जो भी बच्चे जवाब दे दिया चलो बहादूर माना जाएगा उसे बहुत इंटलिजेंट माना जाएगा सिंटेक्स का प्रिप्रेशन का बणिया होगा जल्दी जबाब दो ताइम एंड टाया कालियस्थान फोर नन मतलब समय और लहर समय और विवदा किसी का इंतिजार नहीं करता हिंदीवा शमय और लहर जो है मुशिवत जो है विवदा जो है किसी का इंतिजार नहीं करता जल जल्दी करो जल्दी करो विकास का जवाब ए है एसके का जवाब ए है चलो निर्मल कुमार का जवाब ए है चलो नंदन का जवाब ए है चलो भाई जल्दी जल्दी सारे बच्छे जवाब दो जल्दी जल्दी सारे बच्छे जवाब दो जल्दी करो कुंदन लिखे हैं वेट देखते हैं क्या होता कुंदन भाई देखते हैं क्या होता है कौन सा राइच ओप्सन होगा देखते हैं चलो चलो कुंदन चलो देखते हैं कौन सा राइच होगा आलो कुमार का जवाब ए है चलो बहुत बढ़िया विशून का भी जवाब ए है चलो देखते हैं भाई सारे बच्चे सचीन का भी जवाब ए है चलो चलो मनीशा कुमारी की भी जवाब ए है चलो जल्दी करो सचीन ए रितेस का जवाब ए चलो गंस्याम का जवाब वेट मतलब ए मनुच का भी जवाब ए सके सत्यम का भी जवाब ए है चलो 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 राजा कुमा का भी जवाब A है आईए भाईए आईए देखते हैं आप लोग जो जवाब दिये हैं क्या ये जवाब राइट है कौन-कौन बहादूर हो पाए कौन-कौन इंटलिजिन्ट हो पाए देखते हैं देखते हैं भाई टाइम और टायड समय और लहर ये दोनों अलग-अलग टाइम अलग चीज है लर अलग चीज है इसलिए दो है इसलिए full rule subject हुआ स्बजेक्ट तो भर्व क्या चाहिए full rule उसके हिसाब से यह सब्सक्तों जीका जाता ही नहीं है द्यान तकना है आपका कुल्डल है WAIT आपका यह सिङलर है मेरे प्यारे भाइयो तो जो भी बच्चे जवाब दिया था उनका बिलकुल राइट जवाब है वो बच्चे बिलकुल खुज हो जाए आपने हब्ति वाला काम किये हैं आप मज़ा वाला काम किये हैं आपने बड़ी सोच के जवाब दिया है बहुत बहुत बढ़ियां आपने मुझे दिल को खुश कर दिया अर्था बहुत अच्छा लगा चले देखते हैं अगला कोशन अगला कोशन के लिए तयार हो जाईए अगला कोशन के लिए तयार हो जाईए जलदी किजे, अगरा Cand. परके जवाब दीजेगा मेरे प्याने भाइयो परके जवाब दीजेगा, जलदी किजे. जलदी किजे मेरे प्याने भाइयो जलदी करो, कोछ तुन है, milk and sugar, पर खाले अस्तार बेर इंट्रस्टीड दी आए देखते हैं बच्चे सब क्या राइट लिखा है राइट ओप्षन चुना है चलो शुशिल कुमार का जबाब ए है चलो एन एन का जबाब ए है चलो बहुत बढ़ियां पाई नाम तरह चेंज करो बढ़ियां नाम रखो चलो चलो देखते हैं अगला आगे क्या कर रहा बच्चे जल्दी करो जल्दी कीजे राइट कॉमेंट कीजे राइट कॉमेंट कीजे एन एन के एन तुरह नाम ठिक करो अच्छा नाम रखो अगली को टाइप करो चलो चलो जल्दी करो जल्दी कीजे सारे बच्चे की जवाब अ करो जल्दी करो मदन कुमार का भी जबाब ए है जल्दी करो शंकर का भी जबाब ए है चलो बहुत बढ़ियां आसिस का भी जबाब ए है चले बढ़ियां बढ़ियां रभी राजा का भी जबाब ए है चलो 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 भाई चलो कंचन खुमारी के भी जब आप यह जल्दी कीजे शले शलो जल्दी करो आइए देखते हैं आपका राइट क्या होगा देखते हैं जब आपस मिजोरा जै दोनों जुटने के बार दोनों से दो की बोध होता हो तब तो पुल्डर रहेंगे दोनों मिलकर जब एक हो जाता हो तब सिंगलर रहेंगे अब देखते हैं यहां एट के दुटा तो है ंब्म है मिलक एंड सुकर तो भाई एक गलाश अगर हम लेते हैं एक गलाश लिए और मिलास में गलाश में PCR कि है पानी डाल दीए को के ओंट पांक चमभश चैनी डाल दिए दो उटा गलास दूद और इसमें क्या खिए क्यां की तो चीनी डाल दी है तो बताव दूद और चिन ही, दोनो अलग अलग रहेगा, दोनो एक दूसरे में घुल मिल जाएगा। जब दोनो मिलकर एक हो जाएगा, तो तुः सिंग्लर सिंग्लर रहेगा। याद रखेगा singular subject हुआए तो भार क्या चाहिए singular और लगाना पाप वेर लगाना पाप बीट का कुछ सेंसी नहीं है इसलिए right आपका जवाब A होगा जो भी बच्चे A जवाब दिये थे बिल्कुल आपने सही जवाब दिये हैं बिल्कुल मन को खुझ कर दिया शेलो आगे बढ़ते हैं अगला कुछ सन लेते हैं अगला कुछ सन के लिए तयार हो जाइए A black and white dog खाले स्थांग eating its food एक जो है काला और उजला खुटा अपना भोजन खा रहा है भोजन करन कर रहा है चलो जल्दी करो अगर syntax सहीच से पढ़े हो syntax को practice करके आप set बना रहे हो तो मेरे समझ से आपका इसका जबाब तुम आसानी से दे सकते हो जल्दी करो जल्दी करो मेरे प्यारे भाईो जल्दी करो दीपक कुमार चले ए जबाब दिये हैं चलो विपीन कमार का भी जबाब ए है राजा का भी जबाब ए है चलो रोहित का जबाब ए है चलो बढ़ियां विकास का भी जबाब ए है निहा का भी जबाब ए है चलो निखील कवार कमार का भी जबाब ए है चलो चलो M.D. का भी जबाब ए है SK का भी जबाब A है, जल्दी करो, शलू राजू का भी जबाब, निर्मल का भी जबाब, शलू असुक का भी जबाब, सारे बच्चे के जबाब A ही आ रहा है, शलू सुसील का भी जबाब A है, करन का भी जबाब A है लगबग सारे बच्चे की जवाब ए ही आ रहा है आईए देखते हैं क्या होगा भाई A black and white dog मतलब एक ही कुत्ता है भाई एक ही कुत्ता है और एक ही कुत्ता में दो कलर है मतलब black भी है और white भी है कुत्ता क्या को है एक ही है क्यों भाई तो आपको बताए गया था यदि and के द्वारा किसके द्वारा भाई and के द्वारा अगर दो एड्जेक्टिव को आपस में जोरा जाए कि दो एड्जेक्टिव को आपस में जोरा जाए किसके द्वारा and के द्वारा तो दोनों adjective में से परतम वाले को अगर A, N, प्राप्त हो तो वह singular रहेंगे बर singular लेगा लेकिन दोनों adjective को इसमें भी A, N, 2 लगा हुआ हो और इसमें भी A, N, 2 लगा हुआ हो तो वह Puldreль रहेंगे बर Puldreль लेगा अब कोगित सर ऐसा क्यों हो तो अगर पर्थम बाला में ते बन ए एन लगा हुआ है तो एक ही कुटा में दो कलर है लेकिन दोनों में ए और एन लगा दिया है इसका मतलब एक कुटा ये हुआ एक कुटा ये हुआ दो कुटा हुआ इसलिए भर पुलर लेगा तो कहता ए ब्लैक एंड वाइट डॉग एक ही कुट्टा जो काला भी है और उजला भी है वो अपना भोजर गरन कर रहा है इसका मतलब एण के बाद जो है एण के बाद जो है इसमें ए एण का इस तमाल नहीं हुआ है अर्थात एक ही कुट्टा इसलिए भर्व आपका सिंगल करोगा इसलिए जवाब होगा जो बच्चे ए जवाब दिये थे बहुत वडिया जवाब जिये हैं चलो गुड ध्यान रकना है बस आपका दू कोषण इसके बाद on he केवल दो कोचेल और बचा हुआ है आपको बना कर जाना है सारे बच्चे को दो कोचेल बचा हुआ है यह जया है चलो कि और उबाक एक अर्फू法 करा मिन दो कुज्ला चुक विष्ञ दो नौड़ह बताना है और करो चलो अगला फुट्ट्ट प्लेस जल्दी करो जल्दी करो या बताना राइट जल्दी करो जल्दी जल्दी करो उने वच्पिन जल्दी काstem घे बाब तो आपको सही होना चाहिए राजा भी लिखा है राजा भाई सोच के जवाब दो राजा भाई नस्तारू करके आया है और जी चाय पीया है ना रहत चाय बहुरे शबरे सबरे पी कर कोशन बनाए करो अच्छा को मतलब बनेगा तुमसे चले चले साड़े बच्चे लगबग ए जवाब दे रहे हैं कुछ बच्चे बी जवाब दे रहे हैं अब बी जवाब दे रहे हैं तो साइद मेरे सिंटक्स का कलास नहीं किये हैं च्च्चा का कलास दे रहते तो आपको बी जवाब आपको कभी नहीं बोल पाते क्योंकि आपने पढ़े हैं देर को देयर एक introductory है ये ये देयर जिसके लिए आता है अगर वो सिंगलर आता है तो भर सिंगलर देंगे वो पुल्लर आता है तो भर पुल्लर देंगे आपको पता है किसके लिए देयर आया है एक पेन के लिए आया है क्या गो पेन है भाई एक गो पेन है एक पेन है इसलिए सिंगल अब आपको दे रहे हैं लाश्ट कुछन दे रहे हैं बताना आपको सही जवाब देयर कालेस्तान 5 पेंट ऑन दा टेबल सेम पुछन है बाई इसे पीछे पुछन जो था 34 में वहीं कुछन है 85 में तुरा सोच के जबाब देना है उमीद करेंगे सारे बच्छे इसका जवाब सही ही देंगे चलो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो मेरे प्यारे बच्चो मनिश कुमार का जबाब भी है चलो निर्मल कुमार का भी जबाब भी है बहुत बढ़िया निर्मल निर्मल बहुत बढ़िया जल्दी करो जारे बच्चे आगे आगे कॉमेंट करो जल्दी कर आप छोड़ेंगे लेट से क्लास स्टार्ट हुआ था लेट से इतना ही कोशन आज करवा पाएंगे फिर अगला question मतलब अगला कल करवाएंगी उके चले तो बताना भाई there काले अस्तान 5 पेंस there किसके लिए आया 5 पेंस के लिए 5 पेंस के लिए 5 पेंस इंगलर होगा कि पुल्डल पुल्डल होगा उसकी हिसाब साब का जबाब भी होगा सही जबाब जो भी बच्चे भी लिखा था बिल्कुल राइट जबाब है चलिए चलिए अधिकांस बच्चे पढ़ाई करके पढ़ाई करके अर्था syntax की practice करके आज question को solve किया है लेकिन उमीद करेंगे जो बच्चे सही जब आप नहीं दे पा रहे थे या जो बच्चे सही जब आप दे भी पाए है तो वो दोनों बच्चे से आसा करते हैं कि कल आपको फुना फिर practice से तीसरा होगा और तीसरे practice सेट के लिए आप जितने भी रूल पराए है जितने भी आपको syntax का रूल पराया गया है वह सारे के सारे rule आपको practice करना है एक पर बढ़ियां से रिडिक दे देना है समझ लेना है सारे example पर focus करते वे आगे पर जाना है आसा करते हैं होमबर्ग आप accept किये ना किये न भाई क्या होमबर्ग है भाई syntax में जितने भी रूल पराये वह सारे के सारे rule को तुम एक बार रिडिक दे देना बरियांते समझ लेना कुछ ऐसे rule जिसको याद रखने वाला है words वाला उसको याद कर लेना या सब या सब singular या सब पुल डाल इतना काम करके पुना कल तुम 6-10 या 6-15 में तयार रहोगे ना 6-10 या 6-15 में तयार रहोगे ना चल लगोर मेरे बायो 6-10 या 6-15 या 6-5 में भी हम आ सकते हैं आप तयार रहना चले भाई तो हम मिलेंगे फिर आपको अगले क्लास में अर्था कल के क्लास में प्रक्टिस से तीसरा लेके आएंगे और प्रक्टिस से तीसरा में देखते हैं कितने बच्चे राइट राइट जवाब दे पाते हैं आएए भाईए हम लोग मिलेंगे पुना कल आज के लिए गुड़नाइट जैहिन